आस्ट्रेलिया में COVID-19 महावारी के बाद जब क्रिकेट अभ्यास शुरू होगा तब गेन को चमकाने के लिए लार या पसीने के इस्तमाल की इजाज़त नहीं होगी इस महावारी के बाद खेलों की वापसी को लेकर आस्ट्रेलिया इस सरिकार ने जो खाका तयार किया है उसमें दिये गई सुझाव में शामिल है ऐसी अटकली है कि ICC भी इसके संक्रमन के जोखिम को कम करने के लिए गेन को चमकाने के लिए लार का उपयोग बंद करने पर विचार करे ही है ICC लाल गेन को चमकाने के लिए एमपाईस की देखरेक में कृतरिम प्रदार्थों के उपयोग की अनुमती देने की संभावना पर विचार करे ही है ESPN क्रिक इंफो के मताबिक आस्ट्रेलियाई खेल संस्थान AIS ने चिकल सा विशेशक्यों खेल निकायों के अलावा संखे और राज़सरकारों के परामर्श से दिशान निर्देश जारी किये जिनमें गेंग को चमकाने के लिए पसीना और लार के व्योग पर प्रतिबंद की बात की गई इस देशान निर्देश में खेलों की तीन चरण A, B और C में बापसी का जिक्र है जिसमें व्यक्तिकत अभ्यास के अलावा हर चीज पर प्रतिबंद है एक सब्तार से कुछ अधिक समय के बाद प्रतिबंदों को 20 तर पर कर दिया जाएगा जहां सीमित संख्या में अभ्यास की इजादत होगी इस दोरान गेंग पर लार या पसीने की इस्तमाल पर रोक जारी रहेगी अगर आपको इस रिपोर्ट पसंद आई तो से लाइक और शेयर करें साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं डेली फ्रैंडिंग न्यूज की रिपोर्ट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग न्यूज के लिए